Hello students, welcome to Magnet Brain. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Myself Neha Verma from Magnet Brain. Students, Magnet Brain एक ऐसा यूट्यूब चैनल है जहां आपको किंडरगार्टन मींस केजी से क्लास ट्वेल्व तक आपको आपके पूरे सिलेबस का वीडियो मिलता है स्टूडेंट्स। और हाँ, यहाँ पे आपको टीचर्स एक दो चैप्टर या एक दो टॉपिक पढ़ा के आपसे किसी भी पेमेंट की डिमांड बिल्कुल भी नहीं करते। क्यों नहीं करते? Because Magnet Brain is totally a free of cost channel. Means यहाँ से पढ़ाई करने का आपको कोई भी पेमेंट, कोई भी पैसा नहीं देना पड़ता। ओके स्टूडेंट्स, तो यहाँ से पढ़ाई करते रहिए और कामयाबी पाते रहिए स्टूडेंट्स। ओके, तो चलिए हम अपनी आज की स्टडी शुरू करते हैं। हम कर रहे हैं चैप्टर आपका क्लास वन का मैथमेटिक्स, और हमने कौन सा चैप्टर स्टार्ट किया है? Chapter 6। And what is the name of the chapter? Time, है ना स्टूडेंट्स। और हमने क्या देखा था इससे पहले? हमने आपका जो चैप्टर स्टार्ट किया था वो हमने संपदा के डेली रूटीन से किया था। संपदा कौन है? Sampada is a girl like you, है ना। वो सुबह उठती है मॉर्निंग में, then she do, then she gets ready for the school, then she have a breakfast, then she go to school, then she study there, come back, go for play, and then in the night she studies and go to sleep. Okay, तो ये हमने पूरा संपदा के बारे में पढ़ा था। उठती है, फ्रेश होती है, स्कूल जाती है, अपना वर्क करती है, खेलने जाती है और रात को सो जाती है। ओके स्टूडेंट्स, तो आपने रिलेट किया था, जैसा संपदा का रूटीन है सेम वैसे ही आपका भी रूटीन है, है ना। ऑलमोस्ट सारे बच्चों का रूटीन ऐसे ही होता है। ओके सो स्टूडेंट्स, अब हम आपके बुक की नेक्स्ट पेज करेंगे जो है exercise based on time. Right student, कुछ एक्सरसाइजेस दी हैं और वो टाइम पे डिपेंड करती है। मींस कौन सा काम आप कब करते हो, मॉर्निंग में करते हो, आफ्टरनून में करते हो, कि इवनिंग में करते हो, कि नाइट में करते हो। ओके, तो देखिए what is the first question here. यहां पे पूछा गया है tick the activities that you do in the morning. यहाँ पे आपको पिक्चर्स में कुछ एक्टिविटी दिख रही है, है ना। तो कौन सी एक्टिविटीज हैं जो हम मॉर्निंग में करते हैं, सुबह सुबह, ठीक है। अब देखो यहाँ पे इन this picture क्या दिख रहा है आपको? The boy is taking a bath, वो नहा रहा है। तो नहाना क्या आप मॉर्निंग में करते हो? बताइए। यस, हम सब सुबह नहाते हैं, है ना। So we take a bath in the morning. तो हम इसको टिक लगा लें। ओके, तो चलिए हम इसको टिक लगा लेते हैं। आप भी अपने बुक में टिक लगाइएगा। Now in the second picture हमें क्या दिख रहा है? The girl is studying, वो पढ़ाई कर रही है अपने स्कूल में, क्योंकि उसका बैग भी रखा हुआ है, उसके पास बुक्स भी हैं, है ना। तो स्कूल में जाके पढ़ाई कब करते हैं? आफ्टरनून में, जब डे स्टार्ट हो जाता है, है ना। एकदम मॉर्निंग में तो हम नहीं करते, है ना। सो, ये स्कूल का time है, मींस डे का time है, आफ्टरनून का time है। ओके, तो हम इसको टिक नहीं लगाते। Now what she is doing, she is eating her lunch. वो देखो स्कूल की ड्रेस में है और वो स्कूल में अपना लंच फिनिश कर रही है, तो वो भी डे में होता है, है ना। आप अपना लंच स्कूल में कब करते हो? आफ्टरनून में, डे time में करते हो, है ना। तो इसको भी हम टिक नहीं लगाएंगे। Now see the last picture, the girl is brushing her teeth. वो ब्रश कर रही है। ब्रश हम कब करते हैं? अर्ली मॉर्निंग, सुबह सुबह। वैसे तो रात को भी सोने से पहले ब्रश करना चाहिए स्टूडेंट्स, लेकिन ब्रश हम यूजुअली मॉर्निंग में करते हैं। जैसे ही सुबह सबसे पहले उठते हैं, पहले ब्रश करते हैं, फिर कुछ खाते हैं, क्योंकि रात भर हमारे माउथ में जर्म्स रहते हैं, कीटाणु रहते हैं, उनको भगाने के लिए हम ब्रश करते हैं। सो ब्रश कब कर, करा जाता है स्टूडेंट्स? मॉर्निंग time में। तो हमने इसको भी टिक लगा दिया। तो इन सारी एक्टिविटीज में हमने टू एक्टिविटीज पे टिक लगाया, क्योंकि यही एक्टिविटीज हम मॉर्निंग में करते हैं। ओके स्टूडेंट्स, हम बाथिंग करते हैं और हम ब्रशिंग करते हैं मॉर्निंग में। अंडरस्टूड? ठीक है, तो इससे पता चला आपको मॉर्निंग time में सुबह सुबह हम ये दो एक्टिविटीज करते हैं। ओके, चलो अब हम नेक्स्ट आगे बढ़े। यस, अब यहाँ पे क्या है? Tick the activities that you do in the evening. What is evening time? Evening time means शाम का समय, है ना। दिन के बाद शाम होती है, इवनिंग होती है, फिर रात होती है। ओके, तो इवनिंग time में कौन-कौन सी एक्टिविटीज की जाती हैं? बाथिंग, क्या नहाते हैं हम शाम को? यूजुअली नो, नहीं नहाते। देन प्लेइंग, यस, आप इवनिंग में प्ले करने जाते हो? यस, सारे बच्चे इवनिंग में प्ले करने जाते हैं। देन गोइंग टू स्कूल, क्या आप शाम को इवनिंग में स्कूल जाते हो? नो, ये भी नहीं होगा। देन स्लीपिंग, क्या आप इवनिंग में ही सो जाते हो? नो, है ना। तो स्टूडेंट्स, इन सारी एक्टिविटीज में जो एक्टिविटी हम इवनिंग में बच्चे करते हैं वो क्या है? प्लेइंग। आप अपने फ्रेंड्स के साथ इवनिंग में खेलने जाते हो, यस। तो बाथिंग भी नहीं करते, बाथिंग तो मॉर्निंग time में करते हैं। Then going to school morning time, sleeping night time. Okay students, so only one activity है प्लेइंग, जो हम इवनिंग में बच्चे करते हैं। ओके, चलो अब आगे बढ़े। Yes, now the third is tick the activities that you do in the day. Day means दिन में, जो दिन भर आफ्टरनून का time होता है ना, मॉर्निंग के बाद का time और इवनिंग के पहले का time, वो होता है हमारा डे, हमारा दिन भर का काम, हमारा आफ्टरनून का time. ओके, उसमें हम क्या-क्या करते हैं? ब्रशिंग, क्या दिन में कोई ब्रश करता है? No, so this will not come in this category. Then गोइंग फॉर प्ले, वो बच्चा कहाँ जा रहा है? घूमने जा रहा है, तो घूमने जा सकता है, बट यूजुअली डे के time में बच्चे रेस्ट करते हैं स्कूल से आके, तो ये भी नहीं होगा। Then eating the lunch, yes, दिन में खाना हम जरूर खाते हैं, so this can be done in the day time. Now then bathing, क्या दिन में नहाते हैं? वैसे स्कूल से आने के बाद आप नहा सकते हो, लेकिन नहाते तो हम कब हैं? अर्ली मॉर्निंग, सुबह सुबह उठ के नहाते हैं, ब्रश करते हैं, नहाते हैं। ओके, तो डे time में यूजुअली हम खाना खा के रेस्ट करते हैं। Okay, so this thing, this activity can come under this day time. Okay students, तो ये भी आप देखिए, इससे आपको क्या पता चल रहा है? आपको time पता चल रहा है कि कौन से time में कौन कौन सी एक्टिविटीज करी जाती हैं। ओके स्टूडेंट, चलो आगे बढ़ते हैं। Yes, now see this, tick the activities that you do at the night. आप रात को सो, नाइट मीन्स रात, अंधेरा जब हो जाता है, that is the night time. तो रात को आप क्या क्या करते हो? लुक here, स्लीपिंग, सोने के बाद सपने देखते हैं, ड्रीमिंग। वो बच्चा क्या सोच रहा है कि उसको फर्स्ट प्राइज मिला, उसको कप मिला, तो वो सो रहा है। तो रात को हम सोते हैं, yes, we sleep in the night. तो इसको टिक लगा लीजिए, क्योंकि सब सोते हैं, बच्चे भी सोते हैं, बड़े भी सोते हैं, है ना। देन स्टडिंग, ये तो स्कूल में पढ़ाई कर रही है, है ना। वैसे घर पे भी रात को स्टडी की जाती है, है ना, लेकिन she is studying in the school because she is having the bag, she is having the books, है ना। तो रात को तो हम बढ़िया सोते हैं, है ना। उसके बाद ये भी सो रही है, तो रात को क्या हम सोते हैं? बिल्कुल, वहां पे तो वो सो के सपने देख रहा है और ये यहाँ पे रात को सो रही है। तो this is also in the night time. And here going to school, क्या स्कूल जाते हैं रात को? बिल्कुल नहीं, तो this will also not come. तो रात को सोना और सो के सपने देखना, ये दोनों चीजें नाइट में होती हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो देखा आपने इस कितनी मजेदार exercise थी। आपको कुछ एक्टिविटीज दी गई थी, है ना, और उसमें आपको पता लगाना था कौन सी एक्टिविटी आप मॉर्निंग में करते हो, कौन सी आप डे time में करते हो, कौन सी आप इवनिंग में करते हो और कौन सी आप नाइट में करते हो, है ना स्टूडेंट्स। तो आप भी एक काम करिए, आप भी अपना पूरा डेली रूटीन बनाइए और अपने फ्रेंड से पूछिए कि बताओ ये काम कब करा जाता है। तो इससे क्या होगा, आप अच्छे से सीख जाएंगे कि कौन से time में कौन सी एक्टिविटीज होती हैं। ओके स्टूडेंट्स, तो ये स्टूडेंट्स आपको पूरा इस exercise का पूरा एक्सप्लेनेशन आपको मिल जाएगा Magnet Brains की वेबसाइट पर। जैसे ही आप क्लास 1 टिक करेंगे, आपकी आपकी Maths की बुक Math Magic ओपन हो जाए, हो जाएगी। उसके बाद आप चैप्टर वाइज सारे टॉपिक पढ़ सकते हैं, कितने भी बार देखिए, जब तक समझ में नहीं आता तब तक Video देखिए, लेकिन पूरा समझ के करिए। ओके।
ये सब आपको Magnet Brains की वेबसाइट पर मिल जाएगा। एक और गुड न्यूज़ है, Magnet Brains का अपना हिंदी मीडियम का चैनल भी स्टार्ट हो गया है। तो बस अगर किसी को, आपके बड़े भैया दीदी को भी बताइए, अगर उनको लैंग्वेज की प्रॉब्लम हो रही थी तो वो प्रॉब्लम भी सॉल्व हो गई है। तो ये सारी फैसिलिटीज आपको Magnet Brains पर मिलती हैं। यहाँ आपको किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक ऑनलाइन स्कूल एजुकेशन बिल्कुल फ्री में मिलती है स्टूडेंट्स। ओके, सो देखिए वीडियो, अपने सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर करिए, राइट? तो चलिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट आपकी इसी चैप्टर की नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Till then bye bye, take care.